नगाए एक लड़का होता है उसको जुड़ो खेलना बहुत अच्छा लगता है वह अपने आ से मिलता है उ कि September सप्ताहु कि जुड़ो खेलना स्टार्ट करते था Bay mm उसका एक्सेडिन हो जाता है उसका right hand को सब्सक्राइब कामी नहीं कर सकता है ऊपको एक तरह से अपने आपको अपाहई महसूस करता है थोड़े दिनों बाद उसके coach उससे मिलने आते हैं उसके coach कहते हैं आप जुडो सीखने आईए कोई दिक्कत निये है आपका इंटरस्ट है आपका मन करता है आप आईए मैं आपको फूरा प्रफेक्ट बना दूँगा भाइसा वो फिर से आता है तो उसके कोच उसको एक दाम सिखाते है वो बच्चा उस दाम की प्रैक्टिस करता है दस दिन करता है बीज दिन करता है तीज दिन करता है बच्चा बोलत में कहते हैं कल तुम्हारा मैच हैं बच्चा है की यार मैं क्या जीतोंगा मैं कहां जीत पाऊंगा बच्छा कहता जैसी खिलाडी आमने सामने आते हैं तो बात होती है तो भाईसा वो देखता है पहलवान खिलाडी के सामने वाला काफी मजबूत है कैसे ना कैसे करके भाईसा वो पहले पहले ही उसमें उसको हरा देता है लड़का हरा देता है फिर एक अच्छा और ज्यादा ताकतवर खिला तारी आता है उसको भी वह उसी दाव को ऐसे लगाता है दमदार करके वह फिर से उसको हरा देता है फिर फाइनल मैच होता है तीसरा राउंड होता है फिर तीसरा बंदा और आता है अब की गार और बढ़िया बंदा आता है अब की वार वह बच्चा ऐसा खेलता है थोड़ा वो तो गिरता है पड़ता है पर फिर से जब उसका वो दाम लग जाता है फिर से वो जीत जाता है वाई साब वाई साब उसको समानित किया जाता है सब कुछ होता है वो अपने गुरू के पास आता है उनके चरन चूता है और उनसे एक बात पूछता है कि साब मुझे एक बात सीखा है इस दाम को खोलने के लिए तेरे राइट हैंड को पकड़ना जलूरी है और तेरे पास राइट हैंड ही नहीं है तो वो तेरा पकड़ेगा क्या जब तक उस बंदे का राइट हैंड पकड़ा नहीं जाएगा तब तक ये दाम खुलेगा यह नहीं इसलिए ये दाम मे वो लोग सब फस जाते हैं और वो लोग जीत जाते हैं मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि आप अपनी कमजोरियों को अपनी ताकत बनाईए आप अगर उन पर मेहनत करेंगे तो वो आपकी ताकत बनती चली जाएंगी अगर आप उनको छोड़ देंगे तो चीजें सदा के लिए ऐसी रहेंगे आप अपनी कमजोरियों पर जब काम करना स्टार्ट करते हैं तो शुरू शुरू में तो जोर लगता है पर बाद में उतना ही मजा आता है और एक दिन हम जीत जाते हैं अगर आपको मैत अपना कमजोर लगता है इस पर काम कीजिए अच्छे से कीजिए आपको और ज़्यादा सफलता मिलेगी और ज़्यादा आप आगे बढ़ेंगे बस अपनी कमजोरियों को अपनी क्या करें थाकत बनाते चलिए बहुत मजा आने वाला है